आज हम लोग BCA 5th Sum की Mathematics, Numerical Methods पढ़ रहे हैं, जो CCS University से Affiliated है, इसकी हम लोग Unit 3 कर रहे थे, Unit 3 में हमारे दो टॉपिक बचे हैं, एक Simpson 1 by 3rd rule, एक Simpson 1 by 3 by 8 rule, तो आज हम लोग पढ़ेंगे Simpson 1 by 3rd rule, क्या होता है इसका फॉर्मूला और इसे कैसे अप्लाई कर रहे हैं, करते हैं, कोशन पे, तो देखिए, सबसे पहले, हमारा फॉर्मूला Simpson 1 by 3rd rule का क्या होता है, I is equal to H by 3, Y0 plus YN, Y0 का मतलब क्या है, First term, YN का मतलब क्या है, Last term, ठीक है, plus 4, फिर small bracket के अंदर, Y1 plus Y3 plus Y5, मतलब जितने भी आपके odd terms है, जितने भी odd terms है, Y1, Y3, Y5, Y7, अब आपकी question में जो table है, वो कहां तक होती है, उसके हिसाब से आप फॉर्मूले को लिखोगे, ठीक है, plus 2, फिर small bracket में, Y2 plus Y4 plus Y6, जितने भी आपके even terms होगे, तो हमारा फॉर्मूला क्या है, I is equal to H by 3, big bracket, then small bracket, Y0 plus Y1, 1st term plus last term plus 4, small bracket के अंदर सारे odd terms, plus 2, again small bracket, सारे even terms, then small bracket close and big bracket close, ठीक है, तो देखिए हमारा question क्या है, Evaluate integration, 1 to 2, 4 E की power minus X, DX, using Simpsons, 1 by 3rd rule, choosing interval size of your choice, interval size को हम H बोलते हैं, जिसमें question में ये बोला गया है, कि interval size आप, अपने आप से सको आप choice कर सकते हो कि कितना interval size लेना है, ठीक है, तो देखिए, सबसे पहले solution में, let the interval size is 0.25, H की value हम लोगों ने ले ली 0.25, अपने मन से ले ली, ठीक है, अब 0.25 ली है, तो इसको हम apply कैसे करते हैं, integration के sign में lower value, आपकी क्या है, 1, upper value क्या है, 2, तो जो हमारा interval size होता है, तो lower value में हम 0.25, 0.25 add करते करते, हम देखते हैं कि जो हमारी upper value है, वो हमको कम मिल जाएगी, ठीक है, तो हमने एक table draw करी, table में हमने x लिखा, और question में जैसे था, 4 e की power minus x, second column में e की power minus x लिखा, and then third column में हमने लिखा, 4 e की power minus x, क्योंकि हमें value किसकी चाहिए, 4 e की power minus x की, अब x की first value, lower value जो integration के sign में देखें, lower value क्या है, 1 की well है, तो हमने 1 ले ली, फिर हमने 0.25 add करा, तो 1.25, 1.25 में फिर से 0.25 add करा, तो 1.50, again, फिर 0.25 add करा, 1.75, and then 2, ठीक है, अच्छा, एक बात आपको बार बार बता चुके हैं, कि आप लोगों को 82 ms का scientific calculator, यूज करना है, calculation को solve करने के लिए, ठीक है, अब e की power minus x है, तो सबसे पहली value जो आपको निकालनी है, e की power minus 1 की, इस x वाली value को आप लिखते जाओगे, तो जब e की power minus 1 scientific calculator में देखोगे, एकी value क्या होती है, तो उसकी value आपको मिलेगी, 0.367879, चीक है, उसके बाद e की power minus 1.25 की value निकल आएगी, फिर इसी तरह e की power minus 1.50 की निकल आएगी, उसकी बाद e की power minus 1.75 and then 2 की, अब e की power minus x की जो भी values निकली है, next column में इन सभी values में आप 4 से multiply कर दोगे, क्यों करोगे, क्योंकि question में 4 e की power minus x given, ठीक है, अब आपको पता है कि जो integration के अंदर ये value लिखी होती है, ये value होती है, ठीक है, तो 4 e की power minus x में निकाल लिए, अब जो first value होगी, वो किसकी होगी, y0, second value y1, third y2, then y3 and y4, ठीक है, तो अब हमें ये सारी values पता चल गई, हमें values कहां से कहां तक मिल गई, y0 से y4 तग, अब हम अपना Simpson का जो 1 by 3rd rule है, उसका formula इस table के हिसाब से लिखेंगे कि कितना बड़ा formula हमें मिलता है, तो देखिए, applying Simpson 1 by 3rd rule, i is equal to, क्या होता है, h by 3, h अपने क्या होता है, interval size जो हमने 0.25 ले लिया है, तो h की जगे पर हमने लिख दिया, 0.25 by 3, big bracket, small bracket के अंदर क्या होता है, first term plus last term, first term हमारा y0 है, last term हमारा y4 है, तो हमने लिख दिया, y0 plus y4 plus 4, bracket के अंदर देखिए, उसके बाद 4 के बाद हमारा क्या होता है, odd terms, y1, y3, y5, y7, y9 इस तरीके से, तो यहाँ पर हमें odd term कौन कौन से मिलना है, देखिए अपका y0 हो गया, y4 हो गया, अब odd term में हमारा कौन सा बचा है, एक y1 बचा और एक y3 बचा, तो y1 plus y3 ले लिया, बाहर bracket के बाहर 4 है, bracket में y1 plus y3, अब आपका कौन सा event term बच रहा है, event term में आपका k1 बच रहा है y2, तो आपको लिखा plus 2 bracket के अंदर y2, ठीक है, अब आपको y0 से y4 तक की सारी values आपको पता है, वो सारी values जब आप put करोगे, और उनको आपस में add करोगे, तो आपको मिलेगा 11.16236, ठीक है, और यह तो value है, फिक इस value का multiply 0.25 से करके 3 से जब डिवाइड करोगे, तो आपको मिल जाएगा 0.9301967, ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग Simpson 1 by 3rd rule करते हैं, ठीक है, तो आशा करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा, तो जो मेरा challenge है, Tutorial Classes by Garima Singh, इसको like करिए, subscribe करिए, और इसी तरीके से आपको इस पे lectures आपको पढ़ने को मिलते रहेंगे, और कुछी दिन में आपका course भी finish हो जाएगा, और course फिनिस होने के बार, आपका जो इससे पहले previous year में question paper आया था, उसको हम board पे solve करवा देंगे, ठीक है, तो आपका confidence level थोड़ा सा high हो जाएगा, इससे आपके exam में अच्छी number आएगे, ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, और हम लोग next class में क्या पढ़ेंगे, next class का topic है हमारा Simpson 3 by 8 rule, Thank you,